नमस्कार, आप देख रहे हैं Darsh News. मैं प्रीति दयाल आपके साथ। 10 बजे के इस खास बुलेटिन में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। तो चलिए बिना देर किए सीधे बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की ओर। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव सोमवार को अपने पैतृक गांव फुलवरिया पहुंचे। इस दौरान उनका एक बार फिर 90 के दशक वाला अंदाज देखने के लिए मिला। वहीं आज वे राबड़ी देवी के साथ थावे दुर्गा मंदिर में पूजा अर्चना करेंगे। इसके बाद ससुराल सेलार कला होते हुए अपने गांव फुलवरिया जाएंगे। परिवार के सदस्यों और गांव के लोगों से भी मुलाकात करेंगे। इधर सुशील कुमार मोदी ने सीएम नीतीश कुमार पर बिहार में बढ़ते अपराध को लेकर तंज कसते हुए कहा कि सरकार के प्रवक्ता दुनिया भर के मनमाने आंकड़े पेश कर थेथरलॉजी कर रहे हैं। जो सरकार शराब बालू माफिया की पॉलिटिकल फंडिंग से चल रही हो, वह उन पर कार्रवाई कर भी नहीं सकती। बढ़ते हैं अगले खबर की ओर, जहां दीघा से गांधी मैदान तक के जेपी गंगा पथ के सात किलोमीटर लंबाई वाले भाग के क्षेत्र को हरा भरा किया जाएगा। इसमें एक लाख पौधे लगाए जाएंगे। यहां लोगों के टहलने से लेकर घूमने फिरने, साइकिलिंग, छठ व्रतियों के लिए छठ घाटों की सुविधाओं आदि की बेहतर व्यवस्था की जाएगी। नब्बे प्रतिशत क्षेत्र को हरित क्षेत्र तथा दस प्रतिशत क्षेत्र को मूलभूत सुविधायुक्त क्षेत्र के रूप में विकसित किया जाएगा। इधर एसपी और इंस्पेक्टर के साथ अब एसडीपीओ और थानाध्यक्ष भी केसों की जांच पड़ताल और सुपरविजन के साथ ही उनका नियंत्रण भी कर सकेंगे। वर्तमान में सिर्फ एसपी और इंस्पेक्टर स्तर पर ही केसों का नियंत्रण होने से मामलों की जांच में विलंब और गुणवत्ता प्रभावित होने से बिहार पुलिस मुख्यालय ने यह कदम उठाया है। डीजीपी आरएस भट्टी के इस आदेश को नए केसों के लिए तत्काल प्रभाव से लागू कर दिया गया है। वहीं प्रदेश में एक बार फिर मानसून सक्रिय हो गया है। सोमवार की रात राजधानी पटना समेत कई जिलों में बारिश हुई। आज भी मौसम विभाग ने बिहार के 11 जिलों में भारी बारिश के संकेत दिए हैं। उत्तर बिहार के अधिसंख्य जिलों में झमाझम बारिश की संभावना है, तो दक्षिण बिहार में कई जिलों में मध्यम से लेकर हल्की वर्षा हो सकती है। इधर 5 सितंबर से पटना एयरपोर्ट पर नए एयर ट्रैफिक कंट्रोल टावर और टेक्निकल ब्लॉक का ट्रायल रन शुरू हो जाएगा। नए एटीसी टावर का निर्माण चार महीने पहले हुआ है और इसमें उपकरण लगाने का काम इन दिनों हो रहा है। इस माह के अंत तक इसे पूरा कर लिया जाएगा। उसके बाद नए एटीसी टावर और टेक्निकल ब्लॉक का पैरेलल ट्रायल रन शुरू होगा। इसके अंतर्गत पुराने एटीसी टावर और टेक्निकल ब्लॉक का इस्तेमाल जारी रहेगा और उसके साथ-साथ नए एटीसी टावर और टेक्निकल ब्लॉक में लगे उपकरणों का इस्तेमाल भी शुरू हो जाएगा।
अगली खबर झारखंड से है, जहां भारतीय प्रशासनिक सेवा के 14 अधिकारियों को पद स्थापित किया गया है। कार्मिक विभाग की ओर से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। जारी नोटिफिकेशन के अनुसार सात आईएएस अधिकारियों का तबादला हुआ है। वहीं सात अधिकारी ऐसे हैं जो पद स्थापना की प्रतीक्षा में थे, उन्हें जिम्मेदारी सौंपी गई है। वहीं डुमरी विधानसभा सीट पर हो रहे उपचुनाव में इंडिया गठबंधन समर्थित झामुमो की प्रत्याशी बेबी देवी को जिताने के लिए झामुमो कमर कस चुका है। उपचुनाव में मुख्य प्रचारक की भूमिका में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन होंगे। झामुमो विधानसभा क्षेत्र में सीएम हेमंत सोरेन की ताबड़तोड़ रैली की तैयारी कर रहा है। वहीं भारतीय टीम इस समय आयरलैंड के दौरे पर है, जहां वह तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज खेलने पहुंची है। इस सीरीज के शुरुआती दो मुकाबलों में टीम इंडिया ने आसानी से जीत हासिल करते हुए दो शून्य की अजय बढ़त हासिल कर ली है। अब टीम की नजर कप्तान जसप्रीत बुमराह के नेतृत्व में सीरीज में क्लीन स्वीप करने पर है। वहीं अपने कप्तानी के करियर की शुरुआत करने के साथ ही बुमराह ने खुद को कोहली और हार्दिक पांड्या की लीग में शामिल कर लिया है। इधर सुपरस्टार रजनीकांत ने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मुलाकात के दौरान उनके पैर छुए थे। जैसे ही ये पिक्चर सोशल मीडिया पर सामने आई, तभी से रजनीकांत ट्रोलर्स के निशाने पर आ गए, जिस पर रजनीकांत ने जवाब दिया कि योगियों या सन्यासियों के पैर छूना और उनका आशीर्वाद लेना मेरी आदत है, भले ही वो मुझसे छोटे हो, मैंने बस यही किया है। तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहे Darsh News के साथ। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही हम Twitter, Instagram और Facebook पर भी उपलब्ध हैं, तो वहां पर भी जाकर आप हमारे चैनल को फॉलो कर सकते हैं। इसके साथ ही हमारी खबरें आपको कैसी लगती है हमें कमेंट कर जरूर बताएं।